हेलो ऑल ऑफ यू, जैसे कि हम लोग अपना सेकंड चैप्टर प्लांट physiology को पढ़ रहे थे, जिसमें हम लोगों ने मार्फोलॉजी ऑफ प्लांट पढ़ रहे थे, ठीक है। मार्फोलॉजी ऑफ प्लांट में हम लोगों ने देखा कि उसके दो पार्ट हैं, अ, दो पार्ट में बांटा गया है मार्फोलॉजी ऑफ प्लांट के अकॉर्डिंगली उसको। एक है हमारा वेजिटेटिव पार्ट, दूसरा है रिप्रोडक्टिव पार्ट। तो वेजिटेटिव पार्ट को हम लोगों ने क्लियर करा था, जिसके अंदर रूट, स्टेम एंड लीफ आते हैं, उसको हम लोगों ने क्लियर किया। अब हमारा नेक्स्ट पार्ट है that is the reproductive part of the plant. वो क्या है? वो है फ्लावर एंड फ्रूट, ठीक है। तो अभी हम लोग पढ़ेंगे फ्लावर के बारे में। क्या पुष्प क्या है? फ्लावर। फ्लावर है रिप्रोडक्टिव पार्ट, मतलब एक पेड़ का प्रजनन करने वाला अंग, जहाँ से उसके बीज से सेम काइंड ऑफ प्लांट को हम लोग ग्रो कर सकते हैं। तो फ्लावर जो है रिप्रोडक्टिव पार्ट ऑफ प्लांट है। दूसरा, it is the rich source of nectar. ये इससे, अ, फूल में एक, अ, स्वीट सब्सटेंस प्रेजेंट होता है, जिससे कि इंसेक्ट को अट्रैक्ट करता है, खुशबू होती है, मीठा, अ, परागकण होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं नेक्टर, जिसको हम लोग बोलते हैं वो that जूसी सब्सटेंस को हम लोग बोलते हैं नेक्टर, ठीक है। तो इसके दो रोल है, एक रिप्रोडक्टिव पार्ट है और दूसरा रिच सोर्स ऑफ नेक्टर है, जिससे कि इंसेक्ट उस अट्रैक्ट होते हैं, ठीक है। अब आते हम लोग part of the flower. Flower के कौन-कौन से पार्ट हैं? तो फ्लावर के पहला है हमारा कैलिक्स, जिसको हम लोग सेपल भी बोलते हैं, हिंदी में उसे बोलते हैं बाह्य पुंज ना। सेपल जो है वो क्या है, ग्रीन इन कलर होता है और आउटर पार्ट है, मतलब एक फूल का, पुष्प का सबसे बाहरी भाग, ग्रीन कलर का जो सबसे बाहरी भाग है, हम लोग देखते हैं कि इस तरह से अगर कोई ऐसा बर्ड है या अगर फ्लावर है तो यहाँ पे हम लोगों को ऐसा ग्रीन कलर का एक पार्ट दिखता है। डैट ग्रीन कलर पार्ट जो है वो हमारा क्या है, सेपल है, जिसको हम लोग कैलिक्स भी बोलते हैं, ठीक है। जैसा कि यहाँ पे मैंने पिक्चर बनाया है, ये हमारा सेपल एक फ्लावर का हाफ पार्ट है, जिसमें ये है जो that is sepal. फिर है नेक्स्ट पार्ट इज कोरोला, जिसे हमें पेटल भी बोलते हैं, हिंदी में उसे पंखुड़ियाँ। पेटल क्या है, वो कलरफुल पार्ट, एक फ्लावर का जो कलरफुल पार्ट होता है उसको हम लोग बोलते हैं कोरोला या पेटल। इसका काम क्या है, अट्रैक्ट इंसेक्ट। इसमें जो कलरफुल पार्ट होता है वो कलर के कारण और उसमें खुशबू होने के कारण इंसेक्ट जो हैं, कीड़े मकोड़े हैं, जो फूल की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। और प्रोटेक्ट द रिप्रोडक्टिव पार्ट, और ये जो पेटल है वो क्या करता है, फूल के जो मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है उसको बचा करके रखता है, उसको प्रोटेक्ट करके रखता है। जैसा कि यहाँ फोटो में देखिए, पिक्चर में क्या है, ये हमारा पेटल है और ये पेटल के अंदर में हमारे male and female reproductive part हैं। दैट मीन्स कि सेपल, पेटल का काम क्या है कि वो प्लांट, प्लांट के जो रिप्रोडक्टिव पार्ट हैं, फ्लावर के जो रिप्रोडक्टिव पार्ट हैं, उसको अपने अंदर में प्रोटेक्ट करके रखता है, उनको बचा के रखता है, ठीक है। थर्ड इज एंड्रोसियम, जिसे हमें स्टेमन भी बोलते हैं।
थर्ड, थर्ड पार्ट है हमारा एंड्रोसियम, जिसको स्टेमन कहते हैं और हिंदी में उसे बोलते हैं पुंकेसर। ठीक है, ये है हमारा पुंकेसर। ये male reproductive part of the flower है। Androecium is the male reproductive part of the flower. ठीक है, और इसका सिंबल क्या है, ये, ये इस तरह से सिंबलाइज किया जाता है। और इसके भी पार्ट हैं, वो है फिलामेंट, तंतु, एंथर, परागकोश, पोलन ग्रेन, परागकण, है ना। एंड्रोसियम स्टेमन के भी तीन पार्ट हैं। That is हमारा ये है फिलामेंट। फिलामेंट क्या है, एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है। ठीक है, filament is a thread like structure. वो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जिस, जिसके ऊपर में टॉप पर एक लोब होता है, उस लोब को हम लोग क्या बोलते हैं, anther. That lobe is called anther. और उस लोब के अंदर में छोटे-छोटे पाउडरी सब्सटेंस होते हैं, येलो एंड वाइट कलर का, कभी येलो किसी फ्लावर में दिखता है, किसी में वाइट दिखता है, एकदम पाउडर जैसा। तो that powdery substance is called the pollen grain. ठीक है, मतलब, अ, फ्लावर का जो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है उसको स्टेमन कहते हैं, जिसको एंड्रोसियम भी बोलते हैं। उसके तीन पार्ट हैं, filament, anther and pollen grain. ठीक है, और जिसमें पोलन ग्रेन जो है वो main male reproductive part of the flower है। तीन रिप्रोडक्टिव पार्ट है फ्लावर के मेल, तो ये तीनों में से जो मेन, जो रिप्रोडक्शन में हेल्प करता है, वो फर्टिलाइजेशन में जो हेल्प करता है, वो कौन सा पार्ट है, that is the pollen grain. It is the pollen grain is the main reproductive part, main reproductive part of male flower. ठीक है, ये main reproductive part of male flower है, that is pollen grain. फिर हमारा नेक्स्ट आता है गाइनोसियम पिस्टल, इसको हिंदी में बोलते हैं स्त्री केसर। ये female reproductive part of the flower है। गाइनोसियम जो है, पिस्टल जो है वो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, प्लांट का, पुष्प का फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट जो है वो मादा रिप्रोडक्टिव पार्ट है, जिसका सिंबल क्या है वो इस तरह का है। ठीक है, इसके भी पार्ट हैं, इसके अंदर में आता है स्टिग्मा जिसको वर्तिका बोलते हैं, स्टाइल वर्तिकाग्र, ओवरी अंडाशय, ओव्यूल अंडाणु। ठीक है, गाइनेशियम और पिस्टल के भी चार पार्ट हैं, जैसे हम लोग यहाँ पिक्चर में देख रहे हैं। हमारा पहला है स्टिग्मा। ये स्टिग्मा किससे अटैच होता है, ये एक स्टाइल से अटैच होता है जो एक लंबी थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होती है। और स्टाइल किससे अटैच होता है, ओवरी से। और ओवरी के अंदर में छोटे-छोटे ग्रैन्यूल प्रेजेंट होते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं ओव्यूल्स, है ना। ओवरी के अंदर छोटे-छोटे ग्रैन्यूल रहते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं ओव्यूल, अंडाणु। अंडाशय के अंदर में छोटे-छोटे दाने लाइक संरचना होती है जिसको हम लोग बोलते हैं अंडाणु। तो गाइनेशियम के भी चार पार्ट हैं, style, stigma, style, ovary and ovule. And gynoecium को हम पिस्टल भी बोलते हैं और ये एक फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है। और इसमें जो मेन फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है जो फर्टिलाइजेशन में हेल्प करता है, पार्ट लेता है, that is the ovary. Ovary जो है वो main फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, ठीक है। ओवरी जो है वो मेन फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है। जैसे पोलन ग्रेन जो है वो main male reproductive part of the flower है, तो ओवरी जो है वो main female reproductive part of the flower है जो फर्टिलाइजेशन में पार्ट लेता है। तो ये क्वेश्चन आता है कि, अ, मेल, अ, रिप्रोडक्टिव पार्ट फ्लावर का कौन सा है, कौन सा मेन मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, तो that is the pollen grain. और ओवरी जो है वो female, main female reproductive part of the flower है। क्लियर? तो ये चीज़ हम लोग क्लियर कर लेते हैं कि हमारा जो एंड्रोसियम है, एंड्रोसियम को ही स्टेमन बोलते हैं, इसको हिंदी में पुंकेसर कहते हैं। ये एंड्रोसियम जो है वो हमारा मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है। आता है कोई एग्जाम में कि हमारा मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट कौन सा है, तो male reproductive part stamen, stamen को ही एंड्रोसियम भी बोलते हैं। ये भी क्वेश्चन में आ सकता है कि स्टेमन को क्या बोलते हैं, स्टेमन को एंड्रोसियम बोलते हैं। और पिस्टल जो है वो स्त्री केसर है, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, उसको क्या बोलते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं gynoecium, that is the female reproductive part, है ना। पिस्टल को गाइनेशियम भी बोलते हैं। और इन फ्लावर के चार पार्ट के अकॉर्डिंग ही हम फ्लावर को दो प्रकार में बांटा गया है, टू टाइप्स ऑफ फ्लावर होते हैं, ठीक है। पहला है कंप्लीट फ्लावर। कंप्लीट का मतलब भी समझ में आ रहा है, पूर्ण, पूर्ण पुष्प मतलब वैसे फूल जिनमें ये चारों part calyx, corolla, androecium and gynoecium, है ना। कैलिक्स, कोरोला मतलब हमारा sepal, petal, stamen and pistil, ये चारों जिस फ्लावर में प्रेजेंट होता है that flower is called the complete flower, ठीक है। और इस कंप्लीट फ्लावर को हम लोग बाइसेक्सुअल फ्लावर भी कहते हैं। बाइसेक्सुअल मतलब द्विलैंगिक पुष्प। इसमें द्विलैंगिक मतलब बाइसेक्सुअल समझ में आ रहा है क्योंकि कंप्लीट फ्लावर है, इसमें हमारा मेल एंड फीमेल दोनों रिप्रोडक्टिव पार्ट जो हमारा स्टेमन और पिस्टल है वो दोनों प्रेजेंट है, एंड्रोसियम एंड गाइनोसियम भी प्रेजेंट है, ठीक है। तो जब एक ही फ्लावर में, अ, स्टेमन और पिस्टल प्रेजेंट होते हैं, इसके कारण इसको हम लोग बोलते हैं बाइसेक्सुअल फ्लावर, द्विलैंगिक पुष्प। तो ये आता है क्वेश्चन कि जो कंप्लीट फ्लावर है वो किसे कहते हैं, कंप्लीट फ्लावर कौन से हैं, तो जो बाइसेक्सुअल फ्लावर है वो कंप्लीट फ्लावर है, या वाइस वर्सा बाइसेक्सुअल फ्लावर कौन से हैं, तो जो कंप्लीट फ्लावर है वही बाइसेक्सुअल फ्लावर हैं, है ना, द्विलैंगिक पुष्प हैं। इनमें नर और मादा दोनों प्रजनन अंग प्रेजेंट होते हैं एक पुष्प में। इसका सिंबल जो होता है वो इस तरह का होता है, male and female, uh, female and male and female both, ठीक है। फिर आता है हमारा इनकम्प्लीट फ्लावर। इनकम्प्लीट मतलब अपूर्ण पुष्प, मतलब इस पुष्प में कोई एक पार्ट जो होगा वो मिसिंग होगा, कोई एक पार्ट प्रेजेंट नहीं होगा, ठीक है। आइदर हमारा, उम, कैलिक्स नहीं होगा, कोरोला नहीं होगा, या एंड्रोसियम नहीं होगा, या गाइनेशियम नहीं होगा, ठीक है। तो कैलिक्स एंड कोरोला तो होंगे, तो क्या एब्सेंट होगा? आइदर वो गाइनोसियम नहीं होगा या एंड्रोसियम नहीं होगा। तो एक कोई लिंक किसी एक कोई रिप्रोडक्टिव पार्ट किसी एक फ्लावर में होगा। That means कि कैलिक्स कोरोला और हमारा स्टेमन रहेगा या कैलिक्स कोरोला या पिस्टल रहेगा, ठीक है। तो इसलिए जो इनकम्प्लीट फ्लावर है उनको बोलते हैं यूनिसेक्सुअल फ्लावर, एक लैंगिक पुष्प, मतलब कोई एक रिप्रोडक्टिव पार्ट आइदर मेल या female reproductive part calyx and corolla के साथ प्रेजेंट होंगे, उस टाइप के फ्लावर को बोलते हैं हम लोग यूनिसेक्सुअल फ्लावर। तो यहाँ भी क्वेश्चन आता है कि यूनिसेक्सुअल फ्लावर कौन है, तो incomplete flower is unisexual flower, या इनकम्प्लीट फ्लावर को क्या बोलते हैं, तो इनकम्प्लीट फ्लावर को हम लोग बोलते हैं यूनिसेक्सुअल फ्लावर, एक लैंगिक पुष्प। इन, इनका सिंबल ऐसा होता है, ठीक है। और कैलिक्स और कोरोला जब आपस में मिलते हैं, कुछ फ्लावर ऐसे होते हैं जिनमें आप देखते होंगे कि हम लोग देखते हैं कि कैलिक्स जो है, सेपल जो है वो अलग से है ग्रीन, और फिर उसके बाद अंदर से इधर सेपल है और बीच में हमारा पेटल प्रेजेंट होता है। मतलब ये हमारा अगर इधर से सेपल है तो यहाँ पे बीच में इस तरह का पेटल प्रेजेंट होता है। लेकिन कहीं-कहीं पर दिखता है कि सेपल और पेटल आपस में ज्वाइंट हो जाते हैं। तो जब वो जिस जगह पे ज्वाइंट होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं perianth. That place is called the perianth. तो जहाँ कैलिक्स एंड कोरोला आपस में कलेक्टिवली ज्वाइंट टुगेदर हो जाते हैं, उस एक जब मिल जाते हैं जा करके, उसको बोलते हैं हम लोग पेरियंथ। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आता है ये क्वेश्चन, ठीक है। अब हम लोग आते हैं पॉलिनेशन। पॉलिनेशन क्या है? जैसे कि हम लोगों ने देखा इसके दो पार्ट हैं फ्लावर के। फ्लावर में male and female reproductive part present होते हैं। तो फीमेल और मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट जब आपस में फ्यूज होते हैं तो वो उससे जो जाइगोट बनता है, that process को हम लोग बोलते हैं फर्टिलाइजेशन, ठीक है ना। बट फर्टिलाइजेशन प्रोसेस को स्टार्ट करने का जो पॉइंट होता है, फर्टिलाइजेशन प्रोसेस मतलब मेल एंड फीमेल गैमेट आपस में फ्यूज हो तो male and female gamete that means कि एंथर और स्टिग्मा जब एक दूसरे के साथ मिलते हैं तो जो मिलने वाला प्रोसेस होता है that process is called the pollination, परागण, ठीक है। क्या है? The transfer of pollen grain from anther to stigma of flower, है ना। ये जो हमारा पॉलन ग्रेन है, ये जो एंथर है, ये जब स्टिग्मा में एंटर करता है तो जो एंटर करता है तो वो जो प्रोसेस है that is called the pollination. उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं पॉलिनेशन, ठीक है। पॉलिनेशन वाया मीडिया होता है, है ना, बाय किसी के थ्रू होता है। वो मीडिया कौन कौन से, वो कौन से मीडियम है जिसके थ्रू वो पॉलिनेशन प्रोसेस होता है, तो बाई वाटर, पानी के थ्रू भी हो सकता है, है ना। तेज बारिश हो रही है या तेज बारिश उसका फोर्स आ रहा है पानी का, वो पानी इसके फोर्स से जो एंथर है, जो पॉलन ग्रेन है, वो स्टिग्मा में अटैच हो गया जा करके, तो वहाँ पॉलिनेशन हुआ। तो बाई वाटर अगर पॉलिनेशन होता है तो उसको बोलते हो हाइड्रोफाइलस।
फिर उसी तरह से एयर, हवा, तेज हवा के कारण एंथर से जो पॉलन ग्रेन है वो उड़ करके स्टिग्मा से अटैच हो गए, तो वो प्रोसेस जो होता है वहाँ पॉलिनेशन स्टार्ट हो गया। तो डैट प्रोसेस जो एयर के साथ अगर थ्रू एयर वो पॉलिनेशन अगर हो रहा है तो वो उसको बोलते हैं एनिमोफाइलस, ठीक है। एनिमल के थ्रू अगर पॉलिनेशन हो रहा है, जानवर आए पत्तियाँ खा रहे हैं तो उसके फूल को भी हिला, फूल, फूल के जो एंथर हैं फिर वो स्टिग्मा से मिले, वो पॉलन ग्रेन जो स्टिग्मा से अटैच हुआ, पॉलिनेशन अगर होता है तो उसको बोलते हैं जूओफाइलस। इंसेक्ट्स के थ्रू, इंसेक्ट्स आके फ्लावर में बैठा, उसके पैर में जो हेयर होता है उस हेयर पे पॉलन ग्रेन स्टिक हो गया, फिर जब उड़ा तो वो स्टिग्मा से जा करके गिरा और स्टिग्मा से अटैच हो गया, तो वो बाय इंसेक्ट अगर पॉलिनेशन प्रोसेस होता है तो उसको बोलते हैं इनो इंट्यूमोफाइलस, ठीक है। और जो बर्ड के थ्रू होते हैं, वैसे ही बर्ड आके बैठे, उसके विंग्स में या उसके पैर में पॉलन ग्रेन स्टिक हुआ और फिर वो फिलामेंट स्टिग्मा से आकर के अटैच हुआ, तो वो प्रोसेस जो कहलाता है वो है ऑर्निथोफाइलस, ठीक है। अब ये तो पॉलिनेशन के मीडिया हैं। अब पॉलिनेशन के भी टाइप होते हैं, दो तरह का पॉलिनेशन होता है, है ना। फ्लावर में, प्लांट में दो तरह का पॉलिनेशन होता है। एक है हमारा सेल्फ पॉलिनेशन। सेल्फ पॉलिनेशन मतलब स्वतः परागण। ये क्लियर हो रहा है कि सेल्फ मतलब एक फ्लावर जिसमें दोनों पार्ट प्रेजेंट है, दोनों male and female reproductive part present है, तो जो एंथर है, जो पोलन ग्रेन है एंथर में प्रेजेंट पोलन ग्रेन, वो उसके स्टिग्मा के साथ जाकर के अटैच हो जाता है, स्टिग्मा से में अटैच होता है। तो सेम फ्लावर का एंथर सेम फ्लावर के स्टिग्मा से अटैच होता है, तो जो पॉलिनेशन प्रोसेस होता है उसको बोलते हैं self pollination. Polline pollen grain falls from anther to stigma of the same flower, है ना, सेम फ्लावर में। फिर आता हमारा क्रॉस पॉलिनेशन। क्रॉस पॉलिनेशन क्या है? क्रॉस पॉलिनेशन मतलब जब विपरीत परागण, दैट मीन्स कि एक प्लांट का एंथर दूसरे plant same kind of flower के दूसरे प्लांट के स्टिग्मा से जाकर के अटैच होता है, तो उसमें जो पॉलिनेशन प्रोसेस होता है उसको बोलते हैं क्रॉस पॉलिनेशन, ठीक है। मतलब कि एक सेम काइंड ऑफ फ्लावर का एक, अगर हमारा सेम काइंड ऑफ फ्लावर है, इसका जो हमारा एंथर है वो गया दूसरे फ्लावर के स्टिग्मा के साथ अटैच हो गया, तो ये जो प्रोसेस होता है इसको बोलते हैं क्रॉस पॉलिनेशन, ठीक है। और क्रॉस पॉलिनेशन का भी कोई ना कोई मीडिया होगा, मीडियम के थ्रू आता है, किसी ना किसी मीडियम के थ्रू जाएगा, तो वो मीडियम क्या है? Insect, bird, animal, air, water, है ना। पॉलिनेशन तो मीडियम के थ्रू ही हो रहा है। तो जो सेम काइंड ऑफ फ्लावर के सेम फ्लावर के मेल एंड फीमेल गैमेट जब आपस में एंथर और जब स्टिग्मा से मिलता है तो उससे जो पॉलिनेशन होता है उसको बोलते हैं सेल्फ पॉलिनेशन। और जो एक एक प्लांट का एंथर दूसरे सेम काइंड ऑफ फ्लावर के प्लांट के स्टिग्मा से जब मिलता है तो उसको बोलते हैं क्रॉस पॉलिनेशन। मतलब कि ये क्लियर हो रहा है कि सेल्फ पॉलिनेशन कहाँ हो रहा होगा, सेल्फ पॉलिनेशन किसमें होगा, सेल्फ पॉलिनेशन हमेशा कंप्लीट फ्लावर में होगा, है ना, क्योंकि कंप्लीट फ्लावर में ही हमारे दोनों part male and female androecium and gynoecium present होते हैं, तो वहाँ पर हमारा सेल्फ पॉलिनेशन होगा। और क्रॉस पॉलिनेशन किसमें होगा, क्रॉस पॉलिनेशन जो होगा वो इनकम्प्लीट फ्लावर में, क्योंकि इसमें आइदर मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होगा या female reproductive part, either androecium होगा या फिर गाइनेशियम होगा। तो ऑब्वियसली एक फ्लावर का एंड्रोसियम मतलब फीमेल पार्ट, मेल पार्ट दूसरे के फीमेल पार्ट से एंथर और स्टिग्मा से मिलेगा। तो इनकम्प्लीट फ्लावर में जो होता है वो क्रॉस पॉलिनेशन और कंप्लीट फ्लावर में जो होता है वो सेल्फ पॉलिनेशन। ये ध्यान रखना हो, ये आता है, आ सकता है कि सेल्फ पॉलिनेशन किस फ्लावर, किस टाइप के फ्लावर में होगा। तो सेल्फ पॉलिनेशन जो होगा है वो बाइसेक्सुअल फ्लावर में, that means complete flower में होगा, और जो क्रॉस पॉलिनेशन है वो इनकम्प्लीट फ्लावर और यूनिसेक्सुअल फ्लावर में होगा। क्लियर? तो इस तरह से हम लोगों ने फ्लावर के सारे पार्ट को पढ़े, एक रिप्रोडक्टिव पार्ट पढ़ लिया। अब हमारा जो नेक्स्ट रिप्रोडक्टिव पार्ट है that is fruit, जिसको हम लोग फिर करते हैं। क्लियर?